हेलो उस्तों मैं हूँ आशे तो दोस्तों आज कि इस वीडियो में मैं आपको Aero OS जो के Android 10 पर बेच्ट है इसका एक फुल रिव्यू दूँगा जूक Z2 Plus में और बताऊंगा आप कैसे इस रोम को इंस्टॉल कर सकते हो इसके पहले मैं एक वीडियो बना चूका हूँ जिसमें मैंने आपको Aero OS के बारे मता है तो भी दोस्तों एंट्रो 10 पर बेच्ट है और मैंने उसका फुल रिव्यू दिया है अगर आपने वीडियो नहीं देखा है तो मैं इस वीडियो के एंड में आपको उस वीडियो का लिंक दे दूँगा वहां पर जाकर उस वीडियो को दिया है और इंस्टॉल में जाने के बाद मैंने रूम को सेलेक्ट किया और स्वाइब करके इंस्टॉल कर दिया है तो पिशेंस बना कर रखिये कोई भी दिक्कन नहीं आएगी दूस्तों इस रूम के साथ आपको अलग से जी एप्स को इंस्टॉल करना पड़ेगा क्योंक किसी रूम में चेंज करना चाते तो फिर आप इस रूम को इंस्टॉल कर सकती है जी केम दूस्तों काम कर रहा है लेकिन इसमें वीडियो रिकौ poton ठीक से काम कर रहे है कभी काद क्या रूम कार्ण है या और फिर आपका पूरा पूरा फोन में फीका बटन पाद में को नही लिमेट देखने को मिलेंगे, आपको इतने स्यादा कस्टमाज़जेशनस नहीं मिलेंगे, जो आपको लाइने do-res या दूसरी तो में मिलते हैं. बैटरी बैकप दूस्तों average है. इसमें दोस्तों यूटर्स अच्छा से काम कर रहा है लेकिन ओन स्क्रीन जो नेविगेशन बटन है वो ठीक से काम नहीं कर रहे हैं और इसमें कुछ बक्स आपको देखने को मिलेंगे वागी दोस्तों यह एरो वोस का इनीशल बेल्ड है अगर आप यूज्ड करना चाहते हो किसी रोम को थोड़े दिन के लिए आप इसे ट्राइ करकर देखना चाहते हो कि ऐसा काम करती है तो फिर मैं आपको स्चेस्ट करूंगा कि अश्चे से इंस्टॉल कर सकते हो लेकि अगर आप एस इस्टील ड्राय भर इस रूम को यूजञ करना चाहते हो वह तस रहो थ है कंगा को ही आपšा हगो जाता है। आपको यहां पर बहुत सारी कर्षमाइबर के लिए कोई रोम को यूज करना है तो पिर आप एक्सल एक्सप्रियांस में जा सकते हैं यह पर दूस्तों मेरी बाकी वीडियो का भी वेट कर सकते हैं मैं बहुत साही रोम का रिव्यू देने वाला हूं तो फ़र मैं आपको सब्सक्रिश करूँगा कि आप किसी वीडियों को यूज करने से पहले हूं उस वीडियों का एक फॉल रिव्यू देख लिए जो कि आपको मेरी तरफ से देखने को मिलेगा तो दोस्तों के वीडियों में से इतना ही थैंक यू एन हवा नाइस देन